नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज एक बड़ा इवेंट हुआ है जिसने भारत को बहुत ही ज़्यादा मुश्किल में डाल दिया है। साथ ही ये भी तय कर दिया है कि आने वाले तीन से चार साल भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होने वाले हैं। तो चलिए जान लेते हैं सबसे पहले कि इवेंट ये हुआ क्या है। तो देखिए, जो बाइडन राष्ट्रपति बने लगभग एक हफ्ता हो चुका है, एक हफ्ता से एक दो दिन ऊपर ही हो चुका है। तब से जो बाइडन लगातार सभी प्रमुख राष्ट्राध्यक्षों को फोन कर रहे हैं कि राष्ट्रपतियों को, प्रधानमंत्रियों को, उनसे बातचीत कर रहे हैं, यानी कि एक रिलेशनशिप बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसी के दौर में उन्होंने आज रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को फोन किया था। तमाम तरह के मुद्दे थे, चाहे वो क्राइमिया का मुद्दा हो, सीरिया का मुद्दा हो, सभी पर चर्चा की जानी थी। लेकिन बाइडन ने सबसे पहले मुद्दा उठा दिया यूएस इलेक्शन हैकिंग का। जी हाँ, और इसको लेकर दोनों देशों के राष्ट्राध्यक्षों के बीच में, यानी जो बाइडन और व्लादिमीर पुतिन के बीच में बताया जा रहा है कि बहुत ही गर्मा-गर्म बहस हुई है, काफ़ी तू-तू मैं मैं हुई है। और पहली बार ऐसा देखा जा रहा है कि कोई अमेरिकी राष्ट्रपति सीधे तौर पर रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से भिड़ गया हो। और अपने आप में इसे एक बड़ा इवेंट कवर किया जा रहा है अराउंड the world, क्योंकि इससे एक चीज साफ हो गई है कि जो बाइडन रूस को लेकर हद से ज्यादा सख्ती बरतने वाले हैं। और अमेरिकी मीडिया में इस बात को भी लेकर चर्चा है कि इससे सबसे ज्यादा इफेक्ट जो पड़ेगा वो भारत को पड़ने वाला है, क्योंकि भारत ही दुनिया का एकमात्र देश है जो रूस और अमेरिका के साथ समानांतर रिश्ते बनाकर चलता है। वरना आप देखेंगे ज़्यादातर देश या तो अमेरिका के पाले में है या फिर रूस के पाले में है या चीन के पाले में है, लेकिन भारत ने सभी के साथ संबंध अच्छे बनाकर चल रहा है। लेकिन भारत की सबसे बड़ी चिंता अभी के लिए है वो है एस फोर हंड्रेड को लेकर। एस फोर हंड्रेड को लेकर ट्रंप ने हमें वेवर दिया था, उम्मीद की जा रही थी कि जो बाइडन भी हमें वेवर दे देंगे, लेकिन इस तूतू मैमे के बाद अब स्थिति बदल सकती है और अब उम्मीद की जा रही है कि जो बाइडन एस फोर हंड्रेड को लेकर भारत पर प्रेशर हद से ज़्यादा माउंट करेंगे। और अब ये देखना होगा कि भारत इससे कैसे निकले, क्योंकि भारत को सिर्फ एस फोर हंड्रेड का मुद्दा नहीं देखना है, हमें आगे भी अगले तीन से चार साल ऐसे ही काटने होंगे। दोनों देश भारत को फुटबॉल बनाने की कोशिश करेंगे, कोई कहेगा हमारी तरफ आओ, कोई कहेगा हमारी तरफ आओ। ऐसे में भारत की जो पॉलिसी रही है दोनों देशों को एक साथ लेकर चलने की, वो कहीं डगमगा जरूर सकती है। वहीं ये प्रधानमंत्री मोदी के लिए भी एक बड़ा टेस्ट है कि वो कैसे दोनों देशों को एक साथ लाएंगे, क्योंकि दोनों ही एकदम विपरीत विचारधारा के, एक दूसरे का चेहरा पसंद नहीं करते बाइडन और पुतिन। ऐसे में भारत कैसे दोनों को साथ लेकर चलेगा, ये अपने आप में चुनौती होगी। और भारत अगर चुनने की बारी आती है रशिया और अमेरिका में से, तो आखिरकार भारत किसे चुनेगा। हालांकि मैं उम्मीद करता हूं कि ये नौबत ना आए, भारत दोनों को साथ लेकर चले, क्योंकि अल्टीमेट जो हमारा गोल है दोनों को साथ रखने का वो यही है कि हमें यूनाइटेड नेशन की परमानेंट सीट के लिए रूस और अमेरिका दोनों का समर्थन चाहिए होगा। तो ऐसे में भारत को उम्मीद ये करनी है कि हमारे तीन से लेकर चार साल पॉलिसी एक साथ ऐसे ही चले जैसे हमने अभी तक चलाई थी। हालांकि इस खबर पर आपका क्या व्यू पॉइंट है कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you for watching video.